हेलो एब्रिवान कैसे आप लोग उमीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे तो जैसा कि आपको पता है कि आपका टॉम 1 के लिए सैंपल पेपर डिलीज हो गिया है तो कल हमने क्लास 10 मैस का सॉल्व किया था आज हम क्लास 10 साइंस का पेपर सॉल्व करने वाले हैं ठीक है टॉम क्ठेटा के लिए सब्सक्राइब करने है इसका मतलब आपको सार बोशन करके आना है गलत होने से कोई loss नहीं है तो section A start करते है section A में 24 questions, कोई 20 attempt करना है और यहाँ पर एक अच्छा बात लिखा है first attempted 20 questions will be evaluated कोई बच्छा माल लीजिए इस section में 24 questions है वो माल लीजिए इस section में 23 questions करके आ जाता है तो इस 23 में से जो पहला 20 होगा वो ही check किया जाएगा तो number 21, number 22 जो आपने किया वो check नहीं किया जाएगा बले ही आपका यह दोनों सही हो और यहाँ पर कोई question गलत निकल जाए तो इसी को consider करके marks दिया जाएगा ठीक है यह करना बेकार हो जाएगा तो इसलिए advisable है कि आप वो ही 20 करें सिख वो ही 20 करके आए जो आपको अच्छे से आता हो extra item करके कोई फाइदा नहीं होने वाला यहाँ ठीक है चलिए question number 1 रीमा टूक 5 ml of lead nitrate solution in a beaker and added approximately 4 ml of potassium iodide solution to it what would she observe तो यह chapter number 1 NCRT से question है page number 10 में आपको इसके उपर activity मिलेगा ठीक है तो जब हम पढ़ाएते तो बुले थे यह काफी important है तो जिनको याद है वो तो directly यहाँ पर yellow precipitate was formed इसको tick कर देंगे ठीक है और equation इसका कैसा होगा lead nitrate यानि PBNO3 PBNO3 whole twice plus क्या लेना है यह पर potassium iodide KI KI तो क्या-क्या मिलेगा K के साथ NO3 आ जाएगा तो KNO3 plus PB और यहाँ पर I मिलके एक product देंगे PBI2 है की नहीं balance करने के लिए यहाँ पर nitrate दो है तो दो लगाई है potassium दो हो गया तो दो लगाई है ठीक है balance हो गया तो यहाँ पर जो PBI2 है ले डायोडाइड यह precipitate बनता है और यह yellow color का होता है यह बात याद रखेंगे ठीक है फिर से term 1 में आने का इसका काफी high chances है चेलिए question number 2 identify gas A in the following experiment यह तो diagram देखके पर चल रहा है यहाँ पर एक pop sound है मतलब यह gas कौन सा A है यह gas A कौन सा है hydrogen gas है option number B इसका right answer होगा ठीक है question number 3 which of the following two combinations are correct diagram बना है यह यह पर metal metal में आप dilute acid डाल रहे है dilute HCl डाल रहे है तो एक salt बनता है और एक gas gas तो हमें पता है hydrogen gas ही निकलता होगा ठीक है तो देखिए कौन सा correct यह बला जारा अगर metal को हम copper लेते हैं तो gas evolve होगा की नहीं होगा यह बहुत important है यह NCIT book में आपका page number 44 में mention किया गया है कि copper जो है वो dilute HCl के साथ reaction नहीं करता है ठीक है तो यह पर gas evolve नहीं होगा तो यह 1 तो गलत है ठीक है फिर दूसरा में बोला गया है iron iron एक metal है dilute HCl के साथ reaction करेगा और gas भी निकालेगा ठीक है 2 सही है magnesium भी gas निकालेगा लेकिन यह आपे लिखाए gas evolve no तो यह गलत होगा यह नहीं होगा ठीक है zinc भी reaction करेगा और gas निकाल देगा ठीक है तो 2 और 4 right combination है यानि option number D होगा इसका answer ठीक है 3 का हो रहा है D चलिए question number 4 यह बहुत easy question है यह इसको आप easily कर पाएंगे try कीजी इसको करने का balance equation पैचानना है तो उमीद करते हैं आपने इसको पैचान लिया होगा option number B इसका right answer है ठीक है question number 5 the graph given below depicts a neutralization reaction ठीक है acid plus alkali gives salt and water the pH of a solution changes as we add excess of acid to an alkali जब आप ज़्यादा acid डाल देंगे तो वो solution acidic हो जाएगा तो पुछा किया है which letter denotes the area of the graph where both acid and salt are present तो इस solution में ज़्यादा acid हो salt तो होगा है क्योंगी reaction हुआ है acid present हो तो कहाँ पे acid present होगा तो जो भी graph का point pH से 7 से कम होगा वहाँ पे acid present होगा यानि point number D इसका right answer होगा ठीक है चलिए question number 6 in the reaction of iron with copper sulfate solution ये reaction हो रहा है which option in the given table correctly represents the substance oxidized and the reducing agent हम आप को अशे सपराह रखें कि जो substance oxidized होता है वो ही reducing agent भी होता है तो यहाँ पे जो Fe है उसमें oxygen add हो जा रहा है तो Fe oxidized हो रहा है और यही reducing agent भी है तो यह रहा Fe Fe option number A इसका right answer होगा ठीक है next question 7 chemical reaction between copper and oxygen can be categorized as तो copper लीजिए plus oxygen लीजिए क्या मिलेगा copper 2 oxide ठीक है balance करने के लिए ये 2 लगा दीजिए तो ये 2 product मिलके एक दे रहे है बताए कौन से है ये combination reaction and base of calcium carbonate calcium carbonate एक salt है तो ये किस acid और किस base से बना होगा तो calcium है यानि जरूर इस base में कहीं रहा है calcium होना चाहिए तो ये थीनों में से कोई भी हो सकता है ये तो नहीं होगा क्योंकि इसमें calcium है ही नहीं फिर यहाँ पर carbonate है तो जरूर एसीड में कहीं कार्बोनेट होना चाहिए यह रा कार्बोनेट तो यह कंडिशन यह कंडिशन सेटिस्पाइब वह आप्शन नमबर बी इसका राइट एंसर है ठीक है कोशन नमबर 9, how will you protect yourself from the heat generated while diluting a concentrated acid तो जबी भी हम acid को dilute करते हैं तो हम क्या करते हैं पहले पानी लेते हैं और उसमें बूंद बूंद करके acid डालते हैं और लगातार हिलाते रहते हैं तो by adding acid to water with constant stirring ठीक है तो 9 का होगी option number A कोशन number 10, why is it important to balance a stratal chemical equation यह तो सबको पता होगा to verify law of conservation of mass number 11, carefully study the diagram of the human respiratory system with levels A, B, C, D, ठीक है diagram में number दिया हुआ है 1, 2, 3, 4 यहाँ पर गलती से A, B, C, D लिख दिया गया है select the option which gives correct identification and the main function and यह फिर all characteristics तो यह 1, 2, 3, 4 का सही से नाम पहचानना है कि किसमें सही नाम दिया गया और function यह फिर characteristics सही किसमें लिखा हुआ है तो 1 में लिखा हुआ है, यह trachea है, तो बिल्कुल सही है it is supported by bony rings for conducting inspired air बताइए सही है कि गलत है, यहाँ पर bony नहीं होगा, ठीक है यहाँ पर क्या होगा, cartilage rings होगा, cartilage से बना होता है तो यह तो गलत हो गया, दूसरा option देखे, ribs कहाँ पर two, हाँ यह ribs denote कर रहा है, ठीक है when we breathe out, ribs are lifted, नहीं, जब सास अंदर लेते हैं, breathe in करते हैं तो lift होता है तो यह भी गलत है, c देखे, number three में alveoli दिया गया है thin wall sack like structure for exchange of gases, हाँ, alveoli का यही काम होता है तो यह right answer हो गया, यही पर gas exchange होता है चौथा, देखे, चौथा में क्या गलती था, diaphragm, it is pulled up when we breathe in, नहीं when we breathe out, तब यह pulled up होता है, ठीक है तो option number C, इसका right answer होगा आगे move करे, question number 12 में identify the options that indicate the correct enzyme that is secreted by location A, B, C यहाँ पर भी 1, 2, 3 है, लेकिन A, B, C लिखा है यहाँ से कौन सा enzyme निकलता है, मूँ में तो MLS, एक ही option में है MLS, बाकी check करने के जरूत नहीं है B में tick कर दीजिए आगे move करे, question number 13 में opening and closing of stomatal pore depends on, बताइए बहुत ही basic question है तो यह water content पर depend करता है option number D होगा इसका number 14 the figure given below shows a schematic plan of blood circulation in humans with levels 1, 2, 4 ठीक है, 1, 2, 3, 4 यहाँ पर blood circulation दिखाएगा है, NCRT का ही diagram है identify the correct level with its function ठीक है तो हम यहाँ पर सबसे पहले नाम check कर लेते हैं नाम सबका सही सही है की नहीं बताइए, यह क्या represent कर रहा है यह lungs represent कर रहा है, यह heart है और यह body parts, capillaries है, ठीक है तो 1 का नाम क्या हो जाएगा चुकि यह blood vessels, lungs से लेके आ रहे हैं और लेके आ रहे हैं तो इनको हम लोग बोलते हैं pulmonary veins ठीक है फिर 2 को क्या बोलेंगे, यह heart से लेके जा रहे है तो इनको हम लोग arta बोलते है ठीक है इस 3 को क्या बोलेंगे, 3 को लिग भी देते हैं ताकि easy हो pulmonary veins इसको बोले थे इसको arta बोले थे 3 को क्या बलेंगे यह heart से जो blood है वो lungs की तरफ ले जा रहा है तो इसको pulmonary बोलते है और ले जा रहा है heart से तो यह artery ठीक है और यह blood body part से heart की तरफ ला रहा है तो इसको venacava veins होता है यह सभी arteries होते हैं यह veins होते है ठीक है तो number 1 pulmonary vein नाम सही है क्या हाँ बिल्कुल नाम सही है इसका काम क्या है यह lung से साफ खून यानि oxygenated blood हार्ट की तरफ ले आता है तो takes impure blood from body part explanation गलत हो गया इसका ठीक है number 2 2 कहा है यह 2 का नाम है aorta यहापे लिखा है pulmonary artery नहीं लेकिन यहापे औरटा लिखा हुआ है तो यह फिर से गलत हो गया यानि option number D right होने वाला है D यह इसका नाम बेना कावा सही लिखा है function लिखा हुआ है takes blood from body parts body parts से जो blood है वो लेके आ रहा है heart की तरफ heart में भी कौन सा chamber में तो right auricle ठीक है right arterium में लेके आ रहा है तो option number D इसका right answer होगा काफी अच्छा question है मतलब एक question में लग रहा है 4 question का power लगाया गया है यहाँ ठीक है चलिए question number 15 identify the phase of circulation which is represented in the diagram of heart given below कौन सा phase दे बताना है तो देखके ही लग रहा है यहाँ पे contraction हो रहा है arrows indicate contraction of the chamber zone ठीक है तो देखिए यहाँ से जो blue यानि impure blood है वो यहाँ से arrow एक निकलने का sign दिया है तो impure blood निकल रहा है lungs की तरफ जा रहा होगा और यहाँ pure blood भी निकल रहा है pure blood निकल के body parts की तरफ जा रहा होगा ठीक है arrow का sign देखके हम बोल रहे है चलिए option देखते हैं क्या क्या है number A में लिखा है कि blood transferred to the right ventricle and left ventricle simultaneously तो नहीं blood तो transfer to नहीं होगा transfer from होना चाहिए था blood यहाँ से निकल रहा है यहाँ पर आ नहीं रहा है ठीक है तीक है गलत हो गया blood is transferred to lungs for oxygenation हाँ यहाँ से blood जा रहा है oxygenation के लिए and is pumped into various organs simultaneously और साथी साथ organs में भी जा रहा है तो option number B इसका right answer है ठीक है आगे move करें 16 पर observe the diagram of human digestive system तो यह diagram को observe कीजिए human elementary canal का diagram बना हुआ है match the labeling referred in column 1 and correlate with the function in column 2 ठीक है तो इन सब को match करना है और नीचे कुछ options दिया गया है तो number 1 1 में दिख रहा है mouth तो 1 का किस से match किया जा चलिए देखते है 1 the length of this depend नहीं होगा initial phase of start digestion increase the efficiency of lipase this is the site of complete digestion तो 1 का initial phase of start digestion यह से तो start होता है amylase से तो 1 का B होना चाहिए तो 1 का B B में भी है C में भी है A और D तो नहीं होगा answer ठीक है चलिए आगे और check करते है 2 2 में दिख रहा है liver liver से क्या निकलता है bile juice जिसमें bile salt होता है और यह enzyme का efficiency बढ़ाता है तो increase the efficiency of lipase तो 2 का C होना चाहिए तो यह रा 2 का C B में है ठीक है इसमें तो D है यह नहीं होगा तो option number B इसका right answer है ठीक है question number 17 which of the following mirror is used by a dentist to examine a small cavity in patient's teeth dentist का नाम सुनते ही कौन सा mirror का ख्यालाता है तो आप बोलेंगे concave mirror concave mirror में कौन सा case बनता होगा 6th case ठीक है जब dentist उस mirror को दात के बहुत पास ले जाएगा focus के अंदर आ जाएगा तो image जो है virtual बनेगा लेकिन enlarge बनेगा ठीक है तो 17 का हो जाएगा C आते हैं question number 18 पे question number 18 which diagram shows image formation of an object on a screen by a converging lens कौन सा diagram सही है convex lens का diagram दिया गया है तो option number A देखते है एक parallel रे भेजा गया है और यह जो distance है 2 into focal length 2F पे जाके यह merge किया तो इसा तो नहीं होता यह focus से गुजरता है तो यह diagram गलत हो गया similar गलती यहां पे भी किया गया है 2 into focal length यहां पे जाके नहीं touch करेगा यह focus length पे इस touch करेगा ठीक है यह भी गलत हो गया option number अगर C देखे तो एक parallel ray आया है focal length पे जाके गुजरा है यह सही है optical center से भेज़े तो वह एकदम सीधा गुजर गया है तो यह बिल्कुल सही diagram है ठीक है और D में क्या गरबर है D में आप देख रहे है यह first ray तो ठीक है second ray ऐसा कभी bend नहीं होता है ठीक है यह गलत है option number C इसका right answer होगा 19 पे आ जाते है which of the following can make a parallel beam of light when light from a point source is incident on it यह question आपको याद होगा हम भी कराए थे MCQ कराते वक्त इसका answer तो रटा हुआ है option number A होता है option B चेंज नहीं है ठीक है concave mirror as well as convex lens आगे move करे 20 पे consider these indices of refraction glass का refractive index इतना है air का इतना water का इतना based on the refractive indices of three material arrange the speed of light through them in decreasing order तो सबसे ज़्यादा speed of light किस में होगा तो जो सबसे ज़्यादा optically lighter है यानि air में सबसे तेज जाएगा उसके पाद water में जाएगा फिर glass तो air, water, glass option number C इसका right answer है ठीक है 21 if a beam of red light and a beam of violet light are incident at same angle on the inclined surface of a prism from air medium and produces angle of refraction R and V respectively which of the following is correct 2 light रहे एक red light और एक violet light दोनों आप prism पे डालते हैं ठीक है तो एक बार angle of red light के साथ angle of refraction R होता है और violet light के साथ angle of refraction B होता है तो बताना है R और V में क्या relation है आप मेरे को सोच के बताइए prism में जब भी white light भेहा जाता है तो विवग्योड जो बनता है वो इस करम में बनता है V I B G Y O R मतलब जो violet light है वो सबसे ज़्यादा bend होता है और dead light सबसे कम bend होता है है की नहीं? मतलब ये angle V जो है वो सबसे ज़्यादा होगा R सबसे कम होगा तो V ज़्यादा R कम ठीक है? option number D इसका right answer होगा समझे solve करने का तरीका चलिए 22 examine the above figure and state which of the following option is correct one small box in the figure is equal to one centimeter ठीक है तो यहाँ पे दिख रहा है की mirror has focal length focal length बताना है और magnification बताना है चलिए तो focal length यहाँ पे आप count कर लिजिए कितना है 1, 2, 3 तीन box से तो focal length हो गया 3 centimeter plus की minus सोच के बोलिए आप इस side measure कर रहा है तो minus 3 ठीक है? और magnification object को हम लोग center of curvature पर रक रहा है तो image भी center of curvature पर ही बनेगा तो m का value तो क्या होगा? 1 होगा ठीक है? और चुकि उल्टा बन रहा है तो minus 1 लेंगे तो f minus 3 और m minus 1 देखते हैं कौन सा option में है focal length minus 3 और magnification minus 1 option number B इसका right answer होगा 23 प्या जाते है the angle of incidence from air to glass at the point O on the hemispherical glass slab यह एक hemispherical glass slab है यहाँ पर angle of incidence यह जो incident ray गया है इसका angle of incidence कितना है बताई है angle of incidence क्या हता है? incident ray और normal के बीच में जो angle होथा है इसको angle of incidence बोलते हैं यह तो perpendicular ही गया है और incident ray भी इसे चीपक के गया है दोनों के बीच में एंगल 0 degree है बोलते हैं ठीक है तो option number B होगा इसका answer 24 a prism ABC जिसका base है BC ठीक है is placed at different orientation अलग-अलग तरीके से रखा गया a narrow beam of white light is incident on the prism as shown in the as shown in below figure ठीक है एक white light incident कराया गया अलग-अलग तरीके से in which of the following diagrams after dispersion the third color from the top of the spectrum corresponds to the color of sky किस में उपर से कर हम count करें तो तीसरा color sky के color यानि blue color मिलेगा ठीक है तो सबसे पहले इसको check करते हैं यहां से अगर light ray भेजेंगे तो क्या मिलेगा V, I, B, G, Y, O, R तो उपर से count करें तो तीसरा में yellow मिल रहे हैं यहापे लेकिन तीसरा में चाहिए था blue ठीक है यानि समझ रहें इसको अगर ultra कर दे तो काम हो जाएगा उल्टे वाले में check करें यहाँ पर इसमें काम बनना चाहिए देखिए यहाँ से जब light ray भेजेंगे तो विब्योर बेस का तरब से लिखा जाता है इसमें भी सेम इंस्ट्रक्शन है 24 कोशन से कोई भी 20 एटेम करना है और फर्स्ट 20 जो आप एटेम करेंगा उसको इवालुएट किया जाएगा तो देखिए कोशन यह रहा लाइम इसा कुछ लिखा है परते हैं यहाँ पर इडेंटिफाइड दे गिवं टेवल विच रिप्रेजेंट टैप आप अव रियक्शन और इस्टेप वन इस्टेप टू में ताइप अप यहाँ पर रियक्शन पैचानना है तो एंडो थर्मिक है क्या पैचानना है देखिए स्टेप यहाँ पर हीट है हीट आप बाहर से दे रहे हीट अब्जॉब कर रहा है तो एंडो थर्मिक है और स्टेप टू लाइम इस्टोन है हीट करेंगे तो यहाँ पर क्या मिलेगा CAO मिलेगा और इसी CAO में मंतलब क्याल्σιयॅ मोक्सियाम में अगर वाटर और ओर द्ट करते तो स्लेग लाइम क्याल्सियम है यहाँ पर हीट रिलीज होता है यह एक्स थर्मिक है तो पहला स्टेप वगा एंडो थर्मिक यहाँ पर ठीक है यहाँ पर years mention किया गया है तो किस साल में hydrogen ion सबसे ज़्यादा था तो हमें पता है जितना pH का value कम होता है उतना hydrogen ion ज़्यादा होता है तो pH का value सबसे कम कहां पर है यह रा 2008 में pH सबसे कम है तो hydrogen ion सबसे ज़्यादा इसी में होगा तो option number B इसका right answer होगा समझे question number 27 the diagram shows the reaction between metal and dilute acid यह diagram दिखाया गया है what is the reason for different behavior of magnesium in test tube B test tube B में कुछ अलग दिख रहा है हमें क्या अलग दिख रहा है देखिए test tube A में देखिए यह metal HCl reaction हुआ है कुछ यहाँ पर बना है यहाँ पर भी metal HCl reaction हुआ है नीचे में कुछ बना है यहाँ पर भी नीचे में कुछ बना है लेकिन metal B में जो है test tube B में जो है reaction होते होते यह mg पानी में देखिए लगा है तो ऐसा Q तो magnesium जो है काफी ज़्यादा reactive element काफी ज़्यादा reactive metal है reactivity series में भी यह तीसरे नमर पर आता है तो यह काफी vigorously react करता है dilute HCl का साथ और कौन सा gas बनाएगा यह लोग सब hydrogen gas बनाएगे ठीक है तो hydrogen gas का जो bubble है वो इस पर चिपक जाता है और इतना चादा bubble हो जाता है कि इसको पानी में तैड़ना पड़ता है float करने लग जाता है यह तो देखते हैं option किस type से है इतना तो हमारा logic है magnesium is lighter element than dilute HCl नहीं ऐसा कोई logic नहीं है magnesium react with dilute HCl to produce hydrogen gas which helps in floating हाँ यह हो जाएगा बाकी option देखें तो यहाँ पर N2 gas, carbon dioxide gas यह सब नहीं होता है option number B होगा इसका answer question number 28 the table shown below gives information about four substances A, B, C, D ठीक है identify any compound from the table any compound का properties से identify करना है तो यहाँ पर दिया है melting point any compound का melting point boiling point सब काफी high होता है तो इन तिनों में से कोई हो सकता है ठीक है any compound electrical conductivity हाँ में पता है कि any compound solid state में electricity conduct नहीं करता है तो poor conductor ठीक है तिनों satisfy कर रहा है और लेकिन aqueous यह लिक्विड state में electricity conduct करता है तो good good poor यह गलत हो गया यहाँ पर भी good होना चाहिए था तो यह दोनों जो है any compound का property satisfy कर रहे B और C यानि option number B इसका right answer होगा समझे 29 when I observe that the stain of curry on a white shirt becomes reddish brown when soap is scrubbed on it but it turns yellow again when the shirt is washed with plenty of water कुछ यादा रहा होगा यह जो acid base and salt NCATV का first base का question नहीं है what might be the reason for its observation तो ऐसा इसलिए हुआ है वो curry जो है reddish brown इसलिए हो जाता है क्योंकि soap जब घसते हैं तो soap basic nature का होता है ठीक है और जो turmeric है यह natural indicator है जो reddish tinge देता है basis में तो option number 2 और 3 यानि option number B यहाँ पर right answer होगा 29 का 30 in which of the following setups bulb will glow तो bulb वहीं पर glow करेगा जहाँ पर ions formation हो तो यहाँ पर dilute HCL लिया गया है यहाँ पर बल्ब जरूर गलो होगा फिर sewer solution में बल्ब नहीं हो गलो होगा alcohol में भी glow नहीं होगा lime water एक base है यहाँ पर भी ions formation हो जाएगा बल्ब गलो करेगा यानी 1 और 4 यानी option number B इसका answer होगा 31 to 35 assertion reason based question है तो हम तो आपको इतना practice करा है चुके है कि option पढ़ने का जरूरत नहीं है हमें पता है option क्या-क्या है ठीक है तो 31 देखते है assertion लिखा हुआ है fresh milk in which baking soda is added takes a longer time to set as curd तो देखिए जब baking soda थोड़ा basic nature का होता है तो जब इसको milk में डाल देंगे और curd acidic होता है तो इसको acid बने में थोड़ा जारा time लाएगा है ना तो यहाँ पर यह तो statement सही है फिर और reason क्या है इसका baking soda decreases the pH value of fresh milk to below 6 नहीं baking soda क्या करता है increase कर देता है pH value 6 या फिर 7 से ज़्यादा कर देगा तब वो थोड़ा basic हो जाएगा तब उसको ज़्यादा time लाएगा ठीक है तो option यह रिजन गलत है गलत statement है रिजन गलत होता ही हमें पता है कौनसा option right होगा आर इस फॉल्स इसी में होता है आर एक फॉल्स ठीक है तो option number C इसका राइट एंसर है 32 decomposition of vegetable matter into compost is an endothermic नहीं decomposition of vegetable exothermic होता है तो यह गलत होते ही दूसरा पढ़ने का जुरूत ही नहीं है हमारे पास एक ही option है जिसमें A गलत है तो A is false option number D राइट एंसर होगा समझे जब assertion गलत निकल जाता है ना तो आम लोग reason नहीं परते है तरेक एंसर दे देते है नमबर 33 assertion लिखा है कि resins and gums are stored in old xylem tissue in plants बताइए यह statement आपने कभी पढ़ा है तो बिल्कुल पढ़ा है यह NCAT book page number 112 जो है excretion in plant उस topic में दिया गया है ठीक है यह resin and gums क्या है waste product होते है plant के तो यह सब old xylem tissue में store किये जाते हैं तो बिल्कुल सही statement है यह reason दिया है कि resins and gums facilitate transport of water molecules नहीं यह waste product है इसलिए store किये जाते है तो reason गलत है reason गलत होते ही बताइए कौन सा option देंगे हम एक ही option ने जिसमें R falls है option number C चलिए आगे move करें 34 पे sky appears blue in the day time सबको पता है reason दिया है कि white light is composed of seven color तो यह statement right तो है लेकिन यह इसका correct explanation नहीं है sky इसलिए blue दिखता है क्योंकि जो blue color है वो scatter हो जाता है ठीक है तो दोनों ही right है लेकिन जो है वो correct explanation नहीं है तो यानि option number B होगा बोथ A and R are true R is not the correct explanation of A चलिए हो गया खतम acceleration region based आते है 35 पे the table given below shows the reaction of a few elements with acid and bases to evolve hydrogen gas which of these elements form amphoteric oxides amphoteric oxide ऐसे होते है जो acid और base दोनों के साथ reaction करें तो acid or base दोनों के साथ reaction B कर रहा है और D भी कर रहा है तो B और D यानि option number D ठीक है 36 in which of the following group of organism blood flows through the heart only once during one cycle of passage through the body तो fishes में generally only once blood flow करता है heart में ठीक है तो shark, dogfish, sting रहे, option number D इसका right answer होगा 37 what is common between extensive network of blood vessels around the walls of alveoli and in glomerulus in nephron इन दोनों ही में, alveoli में भी, glomerulus में भी काफी ज़्यादा blood vessels का supply होता है तो क्या common है दोनों में तो देखिए जो blood vessels होने चाहिए वो कैसे होने चाहिए थीन होने चाहिए थीन वाल्ड आर्टरी, थीक वाल्ड नहीं होगा, थीन वाल्ड वेंस नहीं होगा थीन वाल्ड कैपिलरी होता है, रिशली सप्लाइड विद बलड, ठीक है तो option number D इसका right answer होगा, 37 का 38 पे आते है, plant use completely different process for excretion as compared to animals, सही बात है which one of the following process is not followed by plant for excretion, they can get rid of excess water by transmission, यह तो follow किया जाता है they selectively filter toxic substances through their leaves, नहीं, यह ऐसा कोई mechanism नहीं होता है तो यही not follow होता है, ठीक है C देख लेते हैं, waste products are restored at resin and gums in old asylum, यह तो सही है, अभी हमने पढ़ा था they excrete waste substance into the soil around them, यह भी सही है option number B इसका right answer होगा question number 39, लिखाए कि if the power of a lens is minus 4.0 diopter, then it means that the lens is याद है आपको यह question, यह question NCRT exemplar का है, ठीक है power जो है, वो negative में दिया है, इसका मतलब यह lens किस type का lens है, concave lens है और इसका focal length भी है, जो है, वो negative होना चाहिए concave lens, concave lens, focal length, इसमें दिया है minus 50, इसमें दिया है minus 25 तो निकालना परेगा हमें focal lens कितना होता है, हमें पता है, P equal to 1 by F तो 4, minus 4 equal to 1 by F, यानि F equal to 1 by 4, यहाँ पर minus होगा, और यह meter में आएगा, तो centimeter करने के लिए into 100 करते हैं, तो minus 25 centimeter, ठीक है यानि option number C, इसका answer होड़ा होगा 40 पर आ जाते हैं, raise from sun, converge at a point, यह तो community tab में भी डाले थे यह question को, यह भी exemplar काई question है, raise जो है 50 centimeter पर converge होजाते हैं, यानि 15 centimeter ही focal length है where should an object be placed, so that the size of the image is equal to size of object, image size, object size equal तभी होता है, जब कहां पर रखा जाए, 2F पर रखा जाए, यानि center of curvature पर रखा जाए तो वो कितना distance होगा, 15-15, 30 centimeter in front of mirror, यह होगा इसका answer यह आपने किया ही होगा, उमीद करते है, 41 in which of the following group of organism, food material is broken down outside the body and then absorbed in यह question भी हम करा चुके हैं, MCQ में, बदर यह क्या होगा इसका answer तो इसका answer होगा, yeast mushroom, bread mold, option number B होगा इसका answer 42, in a person that tubule part of nephron is not functioning at all, what will its effect be on urine formation tubule part का function क्या होता है कि यह पानी बहुत जदा absorb कर लेता है, ठीक है, urine से तो पानी यह absorb नहीं होगा क्योंकि tubule part काम नहीं कर रहा है, ठीक से यानि जो urine होगा वो काफी diluted, काफी जदा पानी होगा उसमें, option number D 43 पे आते हैं if the real image of a candle flame formed by a lens is three times the size of the flame and the distance between the lens and image is 80 cm, at what distance should the candle be placed from the lens आराम आराम से पड़के करते हैं, सबस्पहले lens का बात किया जा रहा है, और real image बन रहा है, तो इससे प्रसल गया कि lens convex lens है, ठीक है three times का image बन रहा है, ठीक है, तो यानि magnification जो है, वो तीन गुना बन रहा है three, ठीक है, और real image हमें सा inverted होता है, तो minus three हो गया यह, distance between lens and image, मतलब image distance v जो है, वो 80 cm दिया है, ठीक है, plus 80 होगा यह, at what distance should the candle, u पूछाए आपसे, तो हमें पता है, m equal to क्या होता है, v by u, यानि minus three equal to 80 by u, यहां से solve कर देंगे u के लिए, तो minus 80 by 3, यह, option number d होगा इसका answer, समझ मैं आगिया, 44, while looking at type of diagram, नाली नी concluded the following, नाली नी यह सब बात बोलती है, क्या-क्या बोली है, the image of the object will be virtual one, तो देखिए, focus यह कौन सा mirror है, यह, कौन के mirror है, focus के इधर रखा गया है, तो image virtual तो नहीं होगा, real होगा, virtual एकी case में बनता है, जब within focus रखा जाए, ठीक है, तो यह तो गलत है, the reflected ray will travel along the same path as the incident ray, but in opposite direction, हाँ, यह इस तरफ से direction करके भेजा गया है, ठीक है, center of curvature की तर बैटक करके, तो यह वापस इसी direction में आ जाएगा, opposite direction में, ठीक है, तो यह सही बात है, image of the object will be inverted, हाँ, हमेशा inverted image बनता है, जब real बनेगा तो, और this is a concave mirror बिल्कुल सही है, focal length इसका negative होगा, तो यह भी बिल्कुल सही है, तो सिर्फ यहाँ पे, one छोड़के बागी two, three, four right statement है, यानि option number C, इसका सही answer होगा, ठीक है, next question, 45, in the above diagram, light is traveling through different media, it is noted by a scientist that angle one equal to angle three equal to angle four, angle of incidence हमेशा angle of emergence के equal होता है, लेकिन यह दोनों medium same होना चाहिए, ठीक है, यह अगर हवा है तो यह भी हवा होना चाहिए, और angle four के भी equal है, ठीक है, लेकिन angle two छोटा है angle one से, angle two angle one से छोटा है, तो बिल्कुल सही बात है, जरूर angle two denser medium होगा, और यह rarer medium होगा, तभी light का speed कम हो गया, और angle of reflection छोटा बना, कौन सा statement सही है, medium one is denser than medium three, नहीं, medium one और medium three तो same density वाला है, तो यह गलत है, medium two is the rarest medium, नहीं, यहाँ पर, क्योंकि इस से जाता rare तो यह है, तो यह तो यह तो यह गलत हो गया, medium three is denser than medium one, नहीं, यह दोनों का density same है, medium one और three का, medium one and three are usually the same medium, but medium two is denser than medium, then one and three, ठीक है, one और three same medium है, और medium two जो है, वो one और three दोनों से ज्यादा density में है, तो यह बिल्कुल साइज statement है, option number D इसका right answer होगा, logic समझे का नहीं समझे, 46 पे आते हैं, the refractive index of flint glass is 1.65 and that for alcohol is इतना with respect to air, what is the refractive index of flint glass with respect to alcohol, तो जब्भी भी with respect to वाला नीचे आता है, flint glass का कितना दिया है, 1.65 और flint alcohol का कितना दिया है, 1.36, इसको divide करेंगे तो आप पाएंगे 1.21, यहाँ आप याद रखेंगे, refractive index जब दो का अलग अलग दिया हो, with respect to air, तो दोनों का अगर निकालना हो, एक दूसरे के respect में तो ऐसे, अगर यहाँ पे question में लिखा होता है कि, alcohol with respect to flint glass, तब हम जो भी with respect to लिखार आता है, बाद बाला वो नीचे में आता है, ठीक, अकर यहाँ पे flint glass होता तो नीचे में यह डाल रहे होते, number 47, एक numerical दिख रहा है, the above lens has focal length of 10 cm, चलिए परतर-परतर देटा भी लिखते है, convex lens है focal length 10 cm, positive होगा, ठीक है, an object of height 2 mm, object height h equal to दिया गया है, 2 mm यानि 0.2 cm, positive होगा यह, is placed at a distance of 5 cm, object distance u equal to 5 cm, और यह हमें साथ negative लेते हैं हम लो, find the height of the image, h dash निकालना है, तो देखिए, सबसे पहले f और u को use करके आप भी निकाल लीजिए, lens फर्मला लाएंगे, v जब निकालेंगे तो आपको मिलेगा, minus 10 cm, ठीक है, तो फिर हमें magnification का फर्मला यूज करना है, m equal to h dash by h होता है, equal to v by u, तो यहां से h dash equal to बोल सकते हैं, v by u into h, v आया है, minus 10, u था minus 5, और height 0.2, solve कीजिए इसको 5 से, सबस्व लें, तो यह point हटा के नीचे 10 लेते हैं, यह 10 10 कर दिया, minus minus भी कर दिया, 2 by 5, 2 by 5 cm, options है mm में भी, तो 2 by 5 into 10 कर देते हैं, तो यह कितना आजाएगा, 24 जा, यह नहीं 4 mm, option number C, इसका right answer हो रहा होगा, समझे, आप इसको आराम से solve कीजिएगा, main है, यह चीज निकालना भी, उसके बाद इसको solve कर देना है, चलिए, 47 हुआ, 48, a cable manufacturing unit tested few elements on the basis of their physical property, which of the above elements were discarded for uses by the company, एक तार मिनाने वाली company है, वो कुछ elements को test करती है, और यह सब property पाती है, ठीक है, for example, यह जो X है, यह malleable नहीं है, डक्टाइल नहीं है, लेकिन अच्छा electricity कंड़क करता है, melting point इसका low है, कम heat में ही पिगल जाएगा यह, ठीक है, तो यह company कौन सा elements को discard कर देगी, मतलब नहीं चुनेगी, तो यहाँ पर दीखिए, W जो बहुत अच्छा दावेदार है, यह malleable भी है, ductile भी है, खीच के तार बना सकते हैं, ठीक है, फिर latency भी अच्छा कंड़क करता है, melting point भी आई है, जारा गरम होने का बाद भी यह पिगलेगा नहीं, ठीक है, तो यहाँ पर यह सारा condition से satisfy करे, W को तो select करेंगे ही करेंगे, तो इसमें भी W है, W है, W यानि यह answer तो नहीं होगा, option number B इसका right answer होगा, ठीक है, X, Y, Z को discard कर देंगे, W को select करेंगे, तो यह होगिया section B, अब जाते हैं section C में, total इसमें 12 question है, 10 attempt करना है, और पहला 10 को ही evaluate किया जाएगा, case study based question है, salt story, तो अक्सर जब भी case study में, यह सब को जो लिखा रहा था है, यह सब के ऊपर question नहीं होता है, ठीक है, तो एक्जाम में कर टाइम का कम ही होता, आप यह सब को पढ़ना एवोइड भी कर सकते हैं, for example, अभी हम इसको छोड़ देते हैं, देखते हैं, पहले questions कैसा कैसा है, यह table में लिखा है, यह table क्या शो कर रहा है, the table shows the mass of various compound obtained when one liter of sea water is evaporated, एक liter पानी को उबा ले तो ऐसा ऐसा कुछ मिला, sodium chloride 28 gram मिला है, magnesium chloride इतना मिला है, magnesium sulfate इतना, यह सब ऐसे मिला है, ठीक है, total amount of salt इतना मिला है, which compound in the table react with acid to release carbon dioxide, तो carbon dioxide वही release करेगा, जिसमें क्या हो, carbonate हो, यह रा carbonate एक ही थो में है, तो calcium carbonate इसका answer होगा, option से भी जा सकते थे हैं, एक ही में carbonate है, option number C, how many grams of magnesium sulfate are present in 130 gram of solid, left by evaporation of sea water, sea water का evaporate किये, total 135 gram solid मिला आपको, तो इस 135 gram solid में कितना magnesium sulfate है, तो देखिए, जब 45 gram solid मिलता है, तो उसमें magnesium sulfate 6 gram होता है, 45 जब solid होता है, तो magnesium sulfate 6 gram होता है, तो 135 solid होगा, तो magnesium sulfate कितना होगा, तो 6 by 45 into 135, इसको काटेंगे 3, 6, 3, 18 gram, उसमें magnesium sulfate होगा, ठीक है, option number C, what is the saturated solution of sodium chloride called, तो sodium chloride का solution को बोलते है, brine, ठीक है, NCRT का question, what is the pH of the acid, which is used in the formation of common salt, तो अच्छा कासा acid लेंगे, strong acid between 1, 2, 3, pH वाला लेंगे acid, ठीक है, option number A, तो देखिए, ये case study based question था, लेकिन question परके answer दे रहे थे, इन सब का उतना दा रोल होता नहीं है, ये सब language का, ठीक है, चेलिए, और question परेंगे, अगर question में जर्रोध हुआ, text परने का, तब ये text परेंगे, ठीक है, पहले ही परके time waste नहीं करेंगे, फिर दूसरा case study है, ये activity based question है, फिगर, फिगर देखके आपको समझ मारा है की, कौनसे activity यहाँ पर किया जा रहा है, फिगर शोन बिलो रिप्रेजेंट एन activity, तो प्रूब दे रिक्वार्मेंट फोर फोर्टो सिंथेश, दूरिं दिस activity, इसको लाइट में रखा गया 6 गंटे तक, फिर iodine test परफॉर्म किया गया, X और Y के एक पत्ते पर, ठीक है, तो इस experimental setup is used to prove essentiality of which of the following requirements for photosynthesis, यादे, इस experimental setup से क्या प्रूफ करते हैं हम लोग, कि carbon dioxide necessary है photosynthesis के लिए, option number C, function of KOH क्या है, ये carbon dioxide को absorb करता है, which of the following statements shows the correct results of iodine test performed on the leaf from plant X and Y, ये iodine जो है, starts के साथ मिलके कौन सा color बनाता है, blue black color देता है, ठीक है, तो starts किसमें present होगा, इसमें KOS जाला गया था, मतलब potassium hydroxide जो है carbon dioxide absorb कर लिया होगा, तो यहाँ पर photosynthesis हुआ नहीं होगा, तो starts का formation हुआ नहीं होगा, यहाँ पर जो color मिलेगा ब्लू ब्लाइक मिलेगा Y के साथ में, तो देखते हैं, blue black color would be obtained on the leaf of plant X, नहीं, यह गलत होगा, blue black color would be obtained on the leaf of plant Y, हाँ, Y के साथ blue black मिलेगा, और no change in color on leaf of plant X, यह सही है, option no. B इसका right answer होगा, 56, which of the following steps can be followed to make the apparatus airtight, airtight करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो NCIAT book में लिखा हुआ था, applying vaseline to seal the bottom of jar, यह तो करी सकते हैं, और साथी साथ, placing the plants on glass plate, ठीक है, glass plate पे भी रखेंगा, तो बाहर से अंदर हवा नहीं जाएगा, तो 1 और 3, यानि option number इसका C होगा right answer, ठीक है, 56 का C, आगे move करें, फिर से case study based question है, लिखाई कि, नूर, a young student, was trying to demonstrate some properties of light, in her science project work, ठीक है, she kept X inside the box, as shown in the figure, वो एक box के अंदर ऐसे X कोई substance रखती है, and with the help of a laser pointer, made light rays pass through the holes, on one side of the box, कुछ holes के जड़िये, और laser pointer के जड़िये, दो ray of light भेशती है, यह वो, ठीक है, she had a small butter paper screen, to see the spots of light being cast as the inverse, और यहाँ पर butter paper रखती है, इस side में, screen के रूप में, और देखती है कि, कैसा light निकला है, तो what could be X, that she placed inside the box, to make the rays behave as shown, यहाँ पर rays laterally displaced दिख रहे है, यहाँ से निकले, तो सबको पता है, यह, parallel sided glass block, यह question अम पहले भी करा चुके है, 58, c measured the angle of incidence, for both the rays on left side of the box, to be 48.6 degree, c new refractive index of material X, inside the box was 1.5, what will be the approximate value of angle of refraction, जभी भी आपको question में, angles और refractive index दिया हो, आप समझेंगे, यहाँ पर snail slow यूज होने वाला है, snail slow बनने का मतला है, refractive index जो होता है, वो sine I by sine R होता है, ठीक है, refractive index कितना दिया है, material का 1.5, sine of angle of incidence, यहाँनी, sine 48.6 degree, इसका value, approach जो बोला है, 0.75 ले लो, तो 0.75 by sine of angle of refraction, यहाँ से जब sine R निकालेंगे, यह इसका double A 2 जा कटेगा, sine R आ रहा होगा, 1 by 2, 1 by 2 यानि sine 30 degree है यह, यानि angle of refraction जो है, R वो कितना होगा, 30 degree होगा, ठीक है, तो option number C इसका right answer होगा, ठीक है, यह question बहुत important है, refractive index और angles के बीच में relation, ठीक है, और यह sign यहाँ पे लिखा था, इसे भी प्रदा चल रहा था, कि यहाँ पे हमें snail's law use करना है, आते हैं अगले question पे, 59 पे, Her friend noted the following observations, from this demonstration, उसकी friend यह सब observation करती है, number 1, वो बोलती है कि glass is optically rarer, नहीं, गलत है वो यहीं पे, ठीक है, optically denser होता, number 2 में बोलती है, air and glass allow light to pass through them, with same velocity, नहीं, अलग-अलग velocity होता है, air में ज्यादा velocity होगा, glass में कम होगा, यह भी गलत बोली हो, 3, air is optically rarer than glass, हाँ, यह सही बोली हो, 4, speed of light through a denser medium is faster, नहीं, denser medium में slow होता है, ठीक है, यह भी गलत बोली हो, the ratio, sign of angle of, sign of incidence in the first medium, to the ratio of sign of angle of refraction in the second medium, gives refractive index of the second medium, with respect to first one, यह दूसरा ही law of refraction लिखी है वो, ठीक है, तो यह भी जो है सही statement है, और एक कौन सा बोली थी वो, 3, तो 3 और 5 यानि कौन सा होगा, 3, 5, option number D इसका right answer है, 59 का, और आते हैं, last question पर, if the object inside the box was made of a material, with a refractive index less than 1.5, इससे कम refractive index बोला, अगर material रखा जाए X के अंदर, तब क्या होगा, तो थोड़ा displacement जो है, वो कम दिखेगा, यह जो light है, वो कम shift होगा, इतना ज़दा, पहले यहाँ से जाड़ा था न, यहाँ से जाड़ा जाथा, इतना shift ना होगे, यहाँ से light निकल देगा, तो रहाँ कम shift होगा वो, ठीक है, option देख लेते हैं, lateral shift of rays would have been less, हाँ, यह option right हो जाएगा, यहाँ पर, और नीचे भी कुछ questions दिया है, यह visually impaired candidates के लिए है, मतलब जिस-जिस image में diagram यूज हुआ है, उन सब questions को, वो ही same question को word में लिख दिया गया है, ठीक है, तो इसको फिर से solve नहीं कर रहे है, वो ही सब questions repetitive है, यहाँ पर, बस अंतर एक ही, पर diagram में देके words में लिखा हुआ है, तो यह होगा total 60 questions, उमीद करते हैं, आपने solve गया होगा, खुद से भी, और काफी सारा का answer भी दिया होगा, ठीक है, तो questions बहुत जादा heart थो थे नहीं, एक दो र एफेक्टिव इंडे सा question थो अच्छे level के थे, और जो circulation वाला question था, हाट वाला वो भी काफी अच्छा question था, तो उमीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा वीडियो, अच्छा लगा दो जरूर एक like कीजिएगा, comment करके बताएगा आपको कैसा लगा यह वीडियो, ठीक है, और दोस्तों के साथ भी share कीजिए, और कोई अगर चैनल पर नए है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, ठीक है, और चैनल पर बहुत सारे content है आप उसको देखिए, आपको जरूर वाँ से help मिलेगा आपके exam के लिए, चलिए, end करते हैं, मिलते हैं बहुत अल किसी और वीडियो में, तब तक के लिए goodbye and take care.